वर्म होल को समझाने के लिए मैं एक पेपर का उपयोग करता हूँ ये एक जिग्यासा और है लोगों के मन में कि ये वर्म होल जो आप बता रहे हैं वो है कहां पे उसकी जानकारी और वहां तक पहुंचना कैसे है ये भी लोग जानना चाहते है शक्र तीर्त जो है वो वही स्थान है जहां पे शिग्जी ने अर्जुन को डर्शन दिये और अर्जुन ने तपस्या करी थी बहां पे जिससे के उनका शरीरिस लायक हो जाए कि वो स्वर्गा रोहन के लिए जा पाए नमस्कार जैशाराम एक बार फिर सभी साथियों का प्रशाशक समीति के योट्यूब चैनल पर सत्य सनातन नाम के इस सीरीज में हर्दिक स्वागत है और आज की सीरीज कुछ स्पेशल है क्योंकि पिछला जो एपिसोड आपने गंगावया के उपर देखा होगा उसी पर कुछ लोगों के प्रश्न आये लोगों ने कुछ जानकारियां जानने का प्रियास किया हम उसनी जानकारियों को आप तक प्रदीप जी के माध्यम से प पिछला जो एपिसोड हमने किया था उसमें गंगा मया के उपर जो आपने बातें बताई वो इतनी इंट्रेस्टिंग थी कि लोगों के प्रश्न आ रहे हैं वो यानि जो आपने वर्म होल और कई सारी चीजें बताई वो लोगों ने पहले कभी शायद सुना ही नहीं होगा और अब उनके मन में ये जिग्यासा आ रही है कि हम और इसके बारे में विस्तार से जाने तो मैं आपसे दो तिन प्रश्ण पूछूंगा जो मैंने ये सारे प्रश्णों में से छाटके निकाले हैं तो पहला प्रश्ण तो मेरा यही है कि जो वर्म होल आपने बताया उसकी विस्तार से थोड़ी सी जानकारी दीजे दा कि लोगों को ये वर्म होल का concept clear हो सके वर्म होल जो लोग science में इट्रोस रखते हैं या science से चुड़े हुए हैं वो लोग अच्छी तरीके समझते हैं वर्म होल को समझाने के लिए मैं एक paper का उपयोग करता हूँ लेकि पूरा का लेकि इस point तक 1000 light years की है अब फिलहाल हम लोग light की speed से नहीं चल पा रहा है हम लोग sound की speed से 5 गुना sound की speed से 6 गुना light की speed से चलना भी संभव नहीं हो है हमारे पास इसकी technology नहीं है लेकिन हम यह मान लेते हैं कि हम यह दो point दिखा ही पट रहे हैं आपको ये point मैंने एक यहां प speed से भी जाएंगे हम जो कि एक highest speed possible है एक hypothetical speed है कि हम ऐसी कोशिश कर रहे हैं कि कभी हम भविश्य में 100-200 सालवार ऐसी technology बना पाएं कि हम इस speed पर जा पाएं जी अगर हम ऐसा कर भी पाए तो भी हमको एक हजार साल लगे गया है अब एक हजार साल इंसान की उगर कित्ती है तो इस पॉइंट से इस पॉइंट तक ब्रह्मांड के अंदर जाने में हमारे सबसे करीवी solar system तक भी अगर हम जाते हैं तो भी कहा है 500-600 साल प्राइब इसके उपर एक technology पे वर्क हो रहा है जिसमें जिसके बारे में हमारे वैदिक सिधान्त में भी लिखा हुआ है वैदिक वर्मौल किसको बोलते हैं हम इस पॉइंट से पॉइंट की दूरी जो है इसको तै करने के लिए जो समय लगा रहा है वो तो बराबर रहेगा लहिकिन हम अगर हम इस पॉइंट को ही पास लेकिया जाएं तो और यहां से हमने एक छेद बना दिया तो यह दूरी कितना तुल मतला इन दौनों दोलियों को हमें पास कर गया, यानि ब्रह्मांड जो है, पूरा का पूरा ब्लाक मैंटर का बना हुआ है, डार्क मैंटर को गौड पार्डिकल भी बोला जा रहा है अबसकों, हम सब लोग बोलते हैं, काली माता जो है, वो पूरे ब्रह्मांड जो है, वो नी हमे, जो डार्क मेक्टर है, ये अल्टिमेटली देखा जाए तो बहुत ही माइनूट पार्टिकल्स का बना हुआ है, छोटे-छोटे पार्टिकल्स का बना हुआ है, पहले ऐसा माननी जाता था, कि ग्रम्मांड वेक्यूम है, कुछ भी यहां के अंदर जो है इसको वह तो उसको है वहां के अंदर ऑब ऑद्धी यह पुंटा पर ऑफो सब्सक्राद है। ऑब मचना के लिए कहीं नहीं ड congregate अब ये डार्क मेटर जो है और इन पार्टिकल्स को अगर हम कुछ ऐसी व्यवस्था करके इसको पास ला पाएं पार्टिकल्स को तो डूरी बरावरह यह थोड़ा सा हिस्सा जो है बर्मांद का उसकड़ गया उसको ही वर्मण बुले आप बहुत सारे ऐसे scientific experiments हुए हैं और बहुत सारे automatic चीजें होई हैं ब्रह्मांड के अदर कई सारे ऐसे आप सुना होगा कि जो एरक्राफ गया और एरक्राफ जाने के बाद में पर्मुरा ट्राइंगल के बारे में आता है वो किसी ऐसी स्थान पे एंटर कर गया जलती से जहां से अचानक से बहुत दूर पहुंच गया हम ऐसा बोलते हैं कि पूरे ब्रह्मांड का जो निर्मान हुआ है वो ओमकार के तीन हिस्सों में डिवाइड किया जा सकता है ओ, ओ, म, ब्रह्मा, विष्णु, महेश यह तीन जो sound है इनसे ही पूरे ब्रह्मांड का निर्मान हुआ है आज quantum theory यही बोल रही है कि चितने भी particle है उन सारे particles के अंदर कहीं ना कहीं वेवलेंग्थ और जो vibrations हैं वो समाहित हैं और वाइबरेशन से ही वो particles बने हुआ particles यो है वो हमको दिख रहा है particles लेकिन वो particles है नहीं है वो ultimately देखा जाए तो एक जगे के ऊपर vibrations जो है बोले बहुम रही है और वो हमको पार्टिक जसा प्कीत होता है और उन्हीपरिकल से हमारा निर्मान हुआ है उसी प्रिकल से पूरा निर्मान कान निर्मान हुआ हू इन जो हम लोग गंगा के उद्गम की बात कर रहे थे और जो हम बात कर रहे थे तो गंगा ग्लेशियर का जो सेंटर है उसकी बात कर रहे तो गंगा ग्लेशियर के सेंटर में एक ऐसा वर्म होल मौजूद है जिसका कई बार उपयोग हुआ, एक बार नहीं पयोग हुआ, कई बार और कई रूक Hun bonnet कई साए achievement को कुछ उड़ारंग देता हूं हु יन हम लोगों सबसे पहले बात करी थी युद्षिष्ठी युद्षे जो थे 5 पंडव के साथ एक युद्षिष्ठीस पांक प् safety अपने बहू 14 पांड़ाइन के ते क्वेलिंग्र और सब्कुर। Kerry संका उven उनकी रस्ते में मृत्यू हो गई और मृत्यू होने के कारण भून ही पहुच पाया और युदिश्टर अकेले वो उसी स्थान पे पहुचके उसके बाद में उन्होंने सच्छेरीर जो है सवर्गारून किया उससे पहले का इस स्थान का उपयोग हुआ गंगा के उद्वगं उसके बाद में इसी स्थान से अर्जुन जो है महाभारतकाल में यानि युदिष्ट्र से पहले अर्जुन जो है इसी स्थान से गए और इसके प्रमान मुलते हैं अब आगे हम जो चर्चा करेंगे इसके प्रमाण मुलते हैं अर्जुन के बारे मैं आपको पता होगा कि इस समय पे अर्जुन युद्ध के लिए ते उस समय पे वो स्वर्ग गए थे वहां से अस्त्र प्राप्त करने को और स्वर्ग जाने से पहले शिवजी से उनकी भेंट हुई थी और शिवजी जो है वो एक वहिलिये के विश में अब तरित हुए थे उनका युद्ध हुआ था और उसके बाद उन्होंने बुला कि नहीं में यह क्या है कि अपने जो टेस्ट उन्होंने लिया था उनका उसके पास वे और उसके बाद वो जो हैacy की तरफ गैसारी उसी पर मैं ग्या की फॉल्ट के वारे में तो बता दिया अब ये एक जिग्यासा और है विष्ट्रल ना कैसे यह भी लोग जानना चाहते हैं क्योंकि आपने बताया जी का उद्ध्रम हुआ फिर आपने और भी दो-चार बाते बता दी कि अर्जुन भी गए और यह दुश्टिर भी गए थे सैसरीर लेकिन अब वो अगर उससे देखना है यह वहां तक पहुंचने का उसको केवल देखने के लिए जाना है तो जाएं कैसे वहां तक पहुंचे कैसे इसकी जानकारी भी आप से लोट जाते हैं बिल्कुल सीडियों पर चड़ना किसी के लिए संभब नहीं है जिनने भी प्रयास किया वह उनका शरीर उनको त्यागना पड़ गया है विफल रहा बहुत सारे ऐसे लोग हैं जो की ट्रेकर्स हैं बहुत सारे ऐसे मांटेनेर्स हैं जिन्होंने बड़े- पहुंचना पड़ता है बद्रीनाथ से ट्रैकिंग करने पड़ती है और कुल मिलाके साथ दिन की ट्रैकिंग है साथ दिन का समय लगता है वहां पहुंचने के लिए और साथ दिन पैदल यात्रा है पूरा हिमाले के ऊपर कम ऑक्सीजन में चलना पड़ता है मुश्किल उस इस्थान के बारे में वर्णन जो है मैं अवश्य करना चाहिए उस वहां पे जाना अपने आप में एक ऐसा द्रश्य देखने को मिलता है इस प्रकार की शक्तियां देखने को मिलती है लोगों को कि हर व्यक्ति को प्रयास करना चाहिए कि जब तक वो स्वस्थ है क्योंकि ज्यादा तर लोग कोशिश करते हैं कि हम तीर्थ जो है वो हमारी जब उम्र हो जाएगी उस समय पे करेंगे जब तक आपका यू अवस्था है या प्रोड अवस्था है उस पीरेड में जब तक आप तक ही आप उसको करके आते हैं क्योंकि व्रद्धा वस्था में वहां पर जाना संभव नहीं है क्योंकि अगर मानलों आपको बीमारी लग वही है और फिर आपके मसल्स जो है उतना काम नहीं कर रहे हैं क्योंकि इतनी चरहाई नहीं चड़ पा रहे हैं तो संभव नहीं हो पाता है तो इसके लिए बद्री विशाल से सबसे पहले जो एक चमतॉली बुगयाल की तरफ रस्ता जाटा है एक चमतॉली दुगयाल में वहाँ पे क्या है के रिधा ते जो टन्ट ओते हैं वहां लगाते हैं और तर शूब разр γलूट दो ही समय पर इस जगय पर जाना संभव होता है एक होता है सपtschaftल मैं चाम जाता हैम उत्व गणा के सब्सक्राइब ऑफिरो चेरिए सता है ज Weirdop एक हमुद Łडेमक्रेट केidas डिसने गणेव स्कालते हम उबने जाना एक तो पर मैंगें सब्सक्राइब और जुन जुलाइ का समय गर्मियों का रहता है उस समय भी वह कर जाया गाल वैसके बाद में जो घ्वं। तो अगला स्थॉप जो आता है वह आता है लक्षभी वन अगर हम देखे को करीप करीप सबस्था डाइप के उपर लक्षमी वन है, 4000 मीटर के उपर कोई भी अगर आप पहाड को देखेंगे तो पहाड इदम पैरन होता है, उसके उपर बरफ होगी, पथर होगा, ग्राबल्स होगे, लेकिन उसके उपर कोई भी वन वनस्पती जो है, वो नहीं उपादे इकनी उचाई पर, लेकिन य की बात है, कि 4000 मीटर की उचाई के उपर भी लक्षमी वन है, वहाँ पे गोजव पत्र लगे हुए है, यह वही इस्थान है, जहां पे नपुल जो है, उन्होंने अपना शरीर दियागा, इसके बाद में जाते हैं, तो शेहत्धारा के दर्शन होते हैं, शेहत्धारा करीब 4500 मीटर के असपास आता है, वहाँ पे जैसे नाम है, शेहत्धारा सो जानी की जो है, वह पूपती है, और इसके बाद में चक्रतीर्थ इसके आता है, अब चक्रतीर्थ जो है, वह वही स्थान है, जहां पे शिव जी ने अर्जुन को डर्शन दिये, और अर्जुन ने कि आलठे, अर्जुन ने जो शिरीर अगा था, अर्जुन वहाँ पे, अर्जुन समझ गये थे, कि यस ऐगे नहीं जांट तो अर्जुन वहाँ पे ध्यान में बैठे, और ध्यान में बैठके अपना शरीर त्याग दिया, कि मैं जो है, वो यहां से स्वर्क की यात्रा करू अपनी आत्मा के साथ में करूगा और इस शरीर को त्याक के मैं स्वर्व की तरफ प्रस्थान करता हूं ऐसा उन्होंने स्वेम संकल्प लिया और वहां पर शरीर त्याक करके वह आगे बढ़े अब यह चक्रतियुत जो है इसके आगे जाते हैं तो सत्वपंथ सरोवर आता है इसका नान ही है सत्व उपंथ सरोवर इस सत्य का सरोष ऐसा सरोवर जहां पर सत्यसवयं विद्दमानें हैं यहां सत्य जो है वहां पर स्थापध हैं इस सरोवर की बहुत सारी ऐशी कjekथांएं कि वहाँ पे आगर आप जाएंगे आज भी को सअजू संद सरी गुफाय क है इस पे पहुंचना ही अगर कोई भी बनिश यहां पे जाता है थोड़ी देर भी ध्यान में बैठता है तो ऐसा बुलते हैं कि ध्यान में बैठने के बाद में स्वर्ग से उसका कनेक्शन जो है वहीं पर बन चुका होता है उसकी अंदर कुछ ऐसी शक्ति आ जाती है जिसकी अभाडे में स्वर्ग से ने चुक्ति को जाना जागे है और हम आवस्या दीं सुखा हो जाता है जैसे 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 उस अपना रूह परिवर्टन करता है अवस्या से पूंड मासी के तर ये तरफ जल बढ़ता जाता है और जैसे पूर्ड मासी से अमावस्य की तरफ चंद्रमा आता है वैसे वैसे इस पर जल खाली होता चला जाता है वहां पर सारी चीज़ें वह इतनी अधुथ हैं इतनी चमतकारिक है कि साइंस भी नहीं समझ पा रही है कि हो कैसे रहा है को इसके बारे मे आप आपना पूण मासी पर होता है तो पूरा का पूरा सरोवर और मावस्य पर खौलीम पैदल घूम लीजिए उतकी अंदर ऑब बिल्कु वह जाता है ऐसी वहां पर उसके बात में आता है तो जाते हैं सूर्य कुण जो जाते हैं सूर्य को जो है वो देजो में उन्ड है उसके अंदर पहुचते ही, आपको Suri की उश्मा है इसली थंड़क है, लेकिन उस पानी में अगर ठेहेंगे तो आपको फंड़क महसूस नहीं दो इसली हो उसको Suri selective बॉला जाता है, के वहां पर नहाने के बाद में उर्जा शरीर में ऐसा नहीं कि पानी गरम है पानी वह भी ठंडा है लेकिन वह आपकी शरीर की उर्जा में ऐसी कुछ चक्टियों की स्थापना करता है जिसकी वज़े से आपको ठंड लगना बंद हो जाती है इसलिए इसको स्थूरुकंडु को लागा है इसान के शरीर के अंदर ऐसी उर्जा स्थापयत हो जाती है कि उसको वहां पर इतने कम अधर और से जगे पर उसको उश्मा मेहसूस होती है उसको अच्छा मैसूस होता है अंदर से और वो आगे बढ़के अपना स्वरगा रोहन बेस कैम तक पहुंछता है जो कि अधरी 6100 जो है वहां से स्वर्गा रोहन पीक जो है वहां तक जा जा सकता है जिस पर जाने के लिए आप रस्जी ओपयोग कर सकते हैं बहुत सारे वह लोग भी लेकिन उसके लिए बहुत पर जाने के बाद सीड़ियां वही दिखाई पड़ती है लेकिन उसके आगे ग्लेशियर जो है बहुत ही कॉम्प्लिकेटिड हो जाता है क्योंकि स्वर्गा रोहन पीक तर जाते हैं उसके आगे बहुत सारे लोगों ने प्रयास किया बहुत सारे जो एक्सपेरिमेंट्स हुए जिसमें हेलिकॉप्टर से उसको देखने का प्रयास हुआ लेकिन कुछ भी प्रयास सफल नहीं हुए ना तो उस जगे को कोई पर से देख पाया नहीं उस जगे पर कोई की पहुचने का प्रयास कर पाया तो ही स्थान ऐसे हैं एक स्थान अगर हम मालें तो यह सुर्गा रोहन जो सीडियां है स्वरकी और दूसरी क्यलाश करवा यह दो स्थान ऐसे हैं जिर स्थानों के विशह में ज्यादा साइंस आज तक नहीं समुझ पाई है कि इस्थान बन हो चुकी है स्वरका रोहनी के विशह में बहुत ज्यादा चर्चा नहीं कि ले थे हैं तो हम लोग ऐसे विशह ही ले रहे हैं यह बहुत अफर दो चुब जो जानते हैं इस सा इसा स्थान है जो की बहुत समदकर एक स्थान हैं और वहां पे शिव्जी की पूरी शक्किया विटीओ के लिए कुछ बनाने की कोशिच कर रहा है हर्कोई कुछ बताने की कुछ शे विए वहाइं वहाँ हम उनके डॉपत भाया सुन्दर रोचक जानकारी या आपने इस सीरीज के माध्यम से दी है और मुझे लगता है जिन लोगों ने इस जानकारी को सुना होगा और जिन लोगों में ऐसी चमता है या उनकी सोच विक्षित हुई है कि वो वहाँ जाएं तो जैसा कि प्रदीब जी ने कहा वहाँ जाने के लिए बहुत ज्यादा मेहनत करनी पड़ेगी इसलिए पहले थोड़ी बहुत छोटी छोटी ट्रेकिंग वगरा कर लें ताकि आप उस बड़ी ट्रेकिंग पर जा पाएं बहुत समय लगेगा बहुत मेहनत वाली चीज है और बहुत ज्यादा ठंड है ऑक्सिजन की कमी है तो आपको बलिष्ट होना बहुत जरूरी है तो यदि कभी जाना चाहें तो पूरी तयारी के साथ जाएं वरना आधे रस्ते से वापस आना पड़ सकता है तो सभी लोगों को यह जानकारी मुझे लगता बहुत अच्छी लगी होगी प्रदीप जी बहुत ही बढ़िया सुन्दर रोचक जानकारी और जैसे हैं बद्री नात पहुंचने के बाद ही उनको अच्छी ठंड लगती है कि वहां के बस दर्शन करने के बाद सीदे वाप सर्व की सीडियों तक हम जा सकते हैं उनके दर्शन हम कर सकते हैं बट उसके लिए भी हमें बहुत ज्यादा तपश्या जो कह रहे हैं वो तपश्या करनी पड़ेगी अपने आपको उस उस हिसाब से बनाना पड़ेगा फिर हम वहां जा सकेंगे प्रदीप जी ने जो भी ज सेयोग करके और लोगों तक पहुंचाने का प्रियास करें और इस सीरीज का जो हमारा यह प्रियास है इसको सफल बनाएं सभी को जैश्याराम और अगली बार फिर एक नए विश्या के साथ हम आपके सामने उपस्तित होंगे जैश्याराम